हेलो एंड वेलकम. इस वीडियो में मुझे दो बातें बतानी हैं। पहली बात हम करेंगे रिवाइज्ड आंसर की के बारे में, जो कि पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था उसके बारे में। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा JKPSC KS के लिए जो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर हमें आपसे कोचिंग लेनी है, उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप देख लीजिए टेंथ ऑफ नवंबर 2020 को पंचायत अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्जाम हुआ और आज रिवाइज्ड आंसर की में फाइनल आंसर दिया गया है। और आज मतलब आज का डेट है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को आपके सामने ये रिवाइज्ड आंसर की है, जिसमें से कोई भी सेट हो, इनमें से set A B C D, उनका ninety third, ninety six, ninety fifth या नाइन्टी सिक्स्थ क्वेश्चन नंबर जो है उसका प्रीवियस आंसर दिया गया था। प्रीवियस आंसर जो डिक्लेयर किया गया था बी, अब वो नहीं है। अब फाइनल आंसर या रिवाइज्ड आंसर की में क्या है, सी डिक्लेयर किया गया है आंसर। तो आप वो वहां पे चेंज देख लो। और भी कुछ बातें हैं लेकिन इंपॉर्टेंट बातें यहां पे बीच में नहीं हैं। अब बात करेंगे जो बच्चे हमसे लेना चाहते थे कोचिंग JKPSC KS की, उनके बात करेंगे। देखो, मैं ये भी नहीं चाहता कि अगर हम आपको नहीं ले सके, अगर बैच फुल हो गया तो आप हमारा इंतजार करो, आप किसी दूसरी जगह भी पढ़ने जा सकते हो। लेकिन जिनको जवाब मिला है वो तो ठीक है, लेकिन बहुत सारों को और भी जवाब नहीं मिला वहां पर मुझे पता है, क्योंकि वहां पर टाइम लग रहा है कि कौन कौन सा एडमिशन लेगा, कब तक लेगा, बहुत सारी बातें होती हैं। अब मैं ये बता रहा हूं आपको, आज ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर है ना, तो याद रखना ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर से लेकर थर्टी, थर्टी नवंबर तक जिस जिसको वहां पे जवाब मिलेगा बस वही एडमिशन ले सकता है। जिसको थर्टी नवंबर तक जवाब नहीं मिलेगा पांच दिन में, वो समझ, वो ये समझ ले कि हमारा बैच फुल हो गया है, वो किसी दूसरी जगह पढ़ने जा सकता है, या फिर हमें हमारा नया बैच जब उठेगा आगे उसके लिए एडमिशन कर सकता है। लेकिन बेहतर है आप फिर किसी दूसरी जगह पढ़ने जाओ, ठीक है, क्योंकि आप हमारा इंतजार करोगे पता नहीं कब नेक्स्ट बैच हम कितने महीने बाद या किस, शायद एक महीना, दो महीना, तीन महीने बाद हम डिसाइड करें कि हम नया बैच ले लें। तो याद रखें आप कि बहुत सारों को जवाब मिला, और मैं ये नहीं चाहता कि आप हमारे इंतजार में अपना टाइम ज़ाया करो। बहुत सारे बच्चों को जवाब मिला और बहुत सारे बच्चों को जवाब मिल रहा है। ट्वेंटी फिफ्थ से लेके थर्टी, जिस भी बच्चे को थर्टी तक जवाब मिलेगा आप ये समझ लेना वो कर सकता है। लेकिन जिसको नहीं मिलेगा थर्टी तक जवाब, ये आप समझ लेना कि फिर हमारा बैच फुल हो गया है, ठीक है। ये बात है आप मेरे दोस्तों याद रखो, समझो, क्योंकि मैं नहीं चाहता आप हमारा इंतज़ार करो और फिर अपना टाइम ज़ाया करो। बस यही बात है मैं कह रहा हूँ आपको कि कहनी थी आपको मेरे प्यारे बच्चों। बाय बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।